बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे एक्सेल के अंदर अगर आपको Restaurant Bill Slip format अगर बनाना हो तो आप यहाँ पर किस तरीके से बना सकते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पर अपना जो है वो स्टार्ट से जो है वो स्टेप बाय स्टेप अपना फॉर्मेट को यहाँ पर रेडी करेंगे। सबसे पहले आपके पास एरिया सेलेक्ट होना चाहिए कि आपने कितने कॉलम्स और कितनी रॉस को ऊपर कवर करना है। तो मैं क्या कर लेता हूँ, यहाँ पर कुछ कॉलम्स यानी कि ए से लेकर जी तक कॉलम्स को यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और ये एरिया सेलेक्ट करूंगा और इसके बाद कितनी रोज़ आपको सेलेक्ट करनी है वो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। फिलहाल मैं यहाँ पर चार रोज़ सेलेक्ट करके इनको कर दूंगा, यहाँ पर मर्ज कर दूंगा। अब इसके ऊपर जो होगा हमारी हेडिंग्स होगी कि आपके रेस्टोरेंट्स का नेम क्या होगा, वो आप, आप यहाँ पर हेडिंग ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ कॉफ़ी शॉप। तो कोई भी आप रेस्टोरेंट्स का नाम ले सकते हैं। अब यहाँ पर आप अपने हिसाब से जो आपको फॉर्मेट, अ, सेट करना है वो आप अपने हिसाब से फॉर्मेट रख सकते हैं। यहाँ पर तो बोल्ड कर लेते हैं, अलाइनमेंट सेंटर कर लेंगे और साइज इसका हम थोड़ा इंक्रीज कर लेते हैं इस तरीके से। अब कलर फॉर्मेट यहाँ पर मैं ब्लैक कर देता हूँ और इसकी जो, इसका जो फॉन्ट है वो वाइट कलर में। अब नेक्स्ट जो होगा आपके पास, यहाँ पर आपने जो है वो इसकी आईडी मेंशन करनी है। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, आप इन दोनों सेल्स को यहाँ पर सिलेक्ट करके मर्ज कर दें और इसके बाद जो है आपको जितने सेल्स पे काम करना है और जितने सेल्स को मर्ज करना है तो आप उतने ही सेल्स को यहाँ पर एक साथ मर्ज कैसे करेंगे। तो जो आपने फर्स्ट सेल मर्ज किया होगा इसी के साथ जो है आपने यहाँ पर सिलेक्शन बना लेनी है और जहाँ तक आपको मर्ज करवाने हैं सिलेक्शन बनाने के बाद आपने इस वाले ऑप्शन पे जाना है, यहाँ पर मर्ज अक्रॉस पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपके पास जो आपकी आईडी होगी वो आप यहाँ पर ऐड करेंगे। जैसे मैं यहाँ पर, अ, आईडी इस तरीके से डाल देता हूँ और क्या-क्या हमारे पास जो है वो रिक्वायरमेंट है। तो जैसे मैंने यहाँ पर लिख लिया कॉफ़ी और इसके बाद नीचे आ जाते हैं और यहाँ पर हम लिख लेते हैं वाटर। तो फिलहाल अभी यहाँ पर सैंपल जो है मैं ऐड कर रहा हूँ, जूस लिख लेते हैं और इसके बाद यहाँ पर हम ऐड कर लेंगे मिल्क शेक और अलाइनमेंट इसकी हम जो है यहाँ पर लेफ्ट कर देंगे। अब इसी तरह लास्ट के जो आपके पास दो सेल्स हैं इसको भी आपने मर्ज करना है और उसके बाद इन सबको यहाँ पर सिलेक्ट करके आपने मर्ज अक्रॉस पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपके पास जो अमाउंट होगी वो अमाउंट आपने यहाँ पर ऐड करनी है। तो सबसे पहले जो है यहाँ पर आईडी जो भी होगी, जो भी आपके नेम्स होंगे, अ, क्लाइंट के या जो भी रेंडर्स होगा तो उसका नाम आप यहाँ पर लिख लेंगे। फिलहाल जो है मैं यहाँ पर अपना ही नाम यहाँ लिख लेता हूँ। अब इसके बाद यहाँ पर नीचे आते हैं। अब यहाँ आपके पास है अमाउंट। अब अमाउंट आप कुछ भी लिख दीजिए, जैसे मैंने यहाँ लिख दिया 500 और वाटर हमने यहाँ पर कर दिया 150 और इसके बाद, अ, जूस होगा हमने 300 कर दिया और इसके बाद लास्ट आपके पास है मिल्क शेक, ये हमने कर दिया 450। करेंसी अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं इसके अंदर। तो फिलहाल हम यहाँ पर जो है वो डॉलर करेंसी जो है यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। अब नेक्स्ट जो आपके पास स्टेप्स है उसके अंदर आपको क्या काम करना है, तो यहाँ पर आते हैं। सबसे पहले हम जो है इन दोनों सेल्स को सेलेक्ट कर लेंगे इस तरीके से और इनको हम कर देंगे मर्ज और यहाँ पर हम एडिंग डाल देंगे टोटल।
तो ये हमारे पास टोटल आ जाएगा। अलाइनमेंट वगैरह हम सेट कर लेते हैं इसकी, जो भी फॉर्मेटिंग आपको रखनी है फॉर्मेट रख सकते हैं इसके अंदर। और इसका फॉन्ट भी हम यहाँ पर चेंज कर लेते हैं, एरियल फॉन्ट रख लेते हैं। अब इसके बाद आपको यही फॉर्मेट आपको यहाँ चाहिए, तो आपने क्या करना है, इसको आपने फॉर्मेट पे सेलेक्ट करके रखना है, एरिया सेलेक्ट करके आपने यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर दी, यानी कि फॉर्मेट पेंटर से। अब इसके बाद आएंगे नीचे, इस वाले एरिया को भी आपको ऐसी काम करना है, तो आप इस फॉर्मेट की कॉपी निकालिए, यहाँ पर सेलेक्ट कर दीजिए। इस तरह अगर आपको दोबारा फॉर्मेट चाहिए, अब देखिए एक से ज़्यादा अगर फॉर्मेट अप्लाई करना हो तो आप डबल क्लिक कर दीजिएगा फॉर्मेट पे, उसके बाद जो है यहाँ पर आप फॉर्मेट बना सकते हैं डिफरेंट। तो देखिए हमें यहाँ पर फॉर्मेट बना लिए, उसके बाद वापस आप सिंगल क्लिक कर दीजिएगा। अब यहाँ पर आपके पास है एक कैश का कॉलम, यानी जिस पे आपके पास कैश वगैरह एंट्री होगी, और उसके बाद यहाँ पर हम ऐड करेंगे चेंज, और लास्ट वन हम यहाँ पर ऐड कर देंगे बैंक कार्ड, क्योंकि बैंक कार्ड वगैरह से भी पेमेंट वगैरह हो सकती है। तो और इनको आपने जो है वो इनके अलाइनमेंट आपने लेफ्ट कर देनी है। आप इस तरीके से यहाँ पर आपने फॉर्मेट पेंटर डबल क्लिक किया, इस तरह यहाँ पर भी आप बना लीजिएगा format same as it is, और इस तरह यहाँ पर हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और इसको भी फॉर्म सेम फॉर्मेट आपका यहाँ पर बन चुका है। अब यहाँ आपके पास टोटल है, तो टोटल के लिए आपको क्या करना है, आपने इक्वल लगाना है, सम का फॉर्मूला यूज करना है, और ये जो आपके पास कॉलम्स हैं इसको आपने सेलेक्ट करना है, ब्रैकेट क्लोज करके आप कर देंगे इंटर, इंटर कर देंगे। उसके बाद आपके पास है यहाँ पर कैश, कि कितना कैश आपने जो है वो रिसीव किया है। तो जैसे मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ 1500, और करेंसी आप सेट कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको जो करेंसी रखनी है करेंसी ऐड कर लेंगे। अब नेक्स्ट कितना आपने चेंज आपने रिटर्न किया तो आप यहाँ पर इक्वल लगाएंगे, जो आपका, अ, कैश रिसीव होगा आप इसको माइनस कर देंगे अपने टोटल से और एंटर कर देंगे। अब बैंक कार्ड की जो रिक्वायरमेंट होती है कि अगर पेमेंट आपसे बैंक कार्ड पे आ रही है तो आप वो लिख सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर अभी हम फिलहाल जो है वो कुछ इस तरीके का फॉर्मेट बना लेते हैं और 5 8 9 कुछ भी हम लास्ट डिजिट यहाँ पर मेंशन कर देते हैं। अब नेक्स्ट जो आपके पास जो नीचे वाला एरिया आ रहा है इसके अंदर आपको क्या करना है, तो मैं यहाँ पर ये एरिया जो है वो इस तरीके से सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर इनको कर दूंगा मर्ज। अब यहाँ पर जो है वो आपको, अ, मैसेज देना है। अब मैसेज क्या होगा आप कुछ भी दे सकते हैं, फिलहाल हम यहाँ पर लिखते हैं जैसे thank you for choosing our restaurant. अब देखें यहाँ तक अगर आपको जो है लाइन ब्रेक करनी है कि आप चाहते हैं कि हम नेक्स्ट लाइन में आ जाएं, तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पर ऑल्टर एंटर आपको प्रेस करना है। ऑल्टर एंटर प्रेस करेंगे तो आप नेक्स्ट लाइन में आ जाएंगे। उसके बाद कंटिन्यू कर सकते हैं टेक्स्ट को, वी विश यू। तो मैसेज लाजमी नहीं कि आप यही दीजिए, तो जो भी मैसेज होगा आप अपने हिसाब से दे सकते हैं यहाँ पर। तो जैसे मैं लिखा you a good day and गुड मूड। तो पहले फ़िलहाल जो हमने यहाँ पर जो है वो टाइप कर दिया, इसके बाद एंटर कर देंगे और सेंट्राइज कर देंगे और इसका कलर जो है हम यहाँ पर कर देंगे रेड कलर कर देंगे। अब नेक्स्ट जो नीचे वाली लाइन होगी इसके ऊपर आप एज अ फूटर बना लेंगे, इनको हम सेलेक्ट करके मर्ज कर लेते हैं। कलर हम यहाँ पर सेट कर देंगे इसका फिल ब्लैक और इसकी जो इसका जो फॉन्ट कलर है वो हम इसको रेड रखेंगे यहाँ पर। अब यहाँ पर आपको क्या टाइप करना है, आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अलाइनमेंट हम लेफ्ट करते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया मैनेजर, उसके बाद मैंने यहाँ पर जो है वो डॉटेड इस तरीके से लाइन सेट कर देनी है। उसके बाद आप यहाँ पर चाहे अपना नाम लिख सकते हैं और उसके बाद हम कर देंगे इंटर। इंटर करने के बाद सेंट्राइज करना चाहे सेंट्राइज कर सकते हैं, मिडिल करना चाहे मिडिल कर सकते हैं। और ये हो गया आपका पूरा एक bill slip format जो होगा वो आपका रेडी हो जाएगा। इसके बाद आउटलाइन बॉर्डर्स अगर आपको इसके अंदर ऐड करनी है तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं। तो ये पूरा एरिया आप इस तरीके सेलेक्ट कर लेंगे और बॉर्डर में जाके जो आपके पास है थिक बॉक्स बॉर्डर वाला ऑप्शन है इसको आपने सेलेक्ट करना है, तो ये आउटसाइड पूरा बॉर्डर आ जाएगा। इसके अलावा अगर आपको इनके जो है वो फॉन्ट कलर्स वगैरह चेंज करने हैं तो वो भी आप चेंज कर सकते हैं। तो मैं कंट्रोल क्लिक करके जो है यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, इनको रेड कर देता हूँ। इसके अलावा इनका अगर आपको कलर चेंज करना है तो आप यहाँ पर जो है वो कलर चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इनका ब्लू कलर सेलेक्ट कर देता हूँ। तो इस तरीके से पूरा एक bill format जो होता है रेस्टोरेंट का वो एक्सेल के अंदर अगर आपको बनाना हो तो आप बिल्कुल इसी सिंपल मेथड से बना सकते हैं। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद करता हूँ आज की क्लास आपको ज़रूर समझ में आ गई होगी। तो वीडियो अच्छी लगी लाइक कीजिए, फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। शुक्रिया।